इसनाम लेकुम जी क्या ने ठीक्टा के खहरी से हैं यार क्या लाते है डॉलर के क्या नाइन्टीवन अभी और उपर जाएगा खुदा का फॉफर है यार अल्ला रहां करें तो यार बिजनस क्या से होगा या करेंगे भाई ठीक है यार आपके भी बस में नहीं है चले ठीक है थैंक यू आसिफ शहजाद हफीज सेंटर में कम्प्यूटर एसेसरीज का कारोबार करते हैं रुपए की मसलसल और तेजी से बेकदरी ने आसिफ शहजाद समेट कमोबेश तमाम ही कारोबारी अफरात को तश्वीश में मुप्तला कर दिया है गुजिशता चंद रोज में डॉलर की गदर में तीन रुपए का नुमाया इजाफा हुआ है डॉलर मसलसल हाथ से निकलता जा रहा है और इसी रफतार से कम्प्यूटर्स उसकी असेसरीज और मुबाइल फोन्स भी महंगे होते जा रहे हैं कम्प्यूटर इंपोर्टर्स का कहना है कि आई रोज डॉलर का बुलंद तरीन सता पर पहुँचना उनके कारोवार पर इंतहाई मनफी असरात मुरत्ब कर रहा है मुबाइल फून की कारोबार से वाबस्ता अफरात का कहना है कि डॉलर महंगा होने से मुबाइल फून की फरोग पर मनफी असरात मरतब हुए है और मुखतलिफ मौडल्स की खीमतों में भी 500 से 3000 रुपए तक इजाफा हो गया है हर चीज डॉलर से लिंक अप है हमारे एकॉनमी में जिस तरह डॉलर इंक्रीज कर रहा है उसी तरह हर चीज इंक्रीज करती जा रही है प्राइस कोई भी चीज है उसकी बढ़ गई हुई है लोगों की बाइंग पार कम होती जा रही है और चीजें महंगी होती जा रही है एक जिज़ हमें 60,000 की कॉस्ट करती थी अगर एक फोन सेट वो अभी हमें 62, 63 में कॉस्ट कर रहा था हम इतने इससे सस्ता बेच रहे थे उससे मेंगाब हमें कॉस्ट करता है डॉलर की प्राइस की वएसे जो इंपोर्ट कॉस्ट है वो जादा हो गई है ताजरों का कहना है कि अगर रुपे की कदर में मजीद कमी हुई तो उनकी मसनुआत की खीमतों में 20 पीसद तक इजाफा हो जाएगा डॉलर की कदर में तेजी से गिरावट पर ताजर सख परेशान है उन्होंने स्टेट बैंक से मतालबा किया है कि वो मनी मार्किट में डॉलर इंफ्लोज बढ़ा कर एक्सचेंज रेट को मस्तहकम करे कैमरमेन राना आयास के साथ अजर अली खान सिटी 42 हफीज सेंटर